आत्मा की अमरता यह शीर्षक है, यह श्रीमद् भागवत गीता के द्वितीय अध्याय का संक्षिप्त भावानुवाद है। अर्जुन बोले, इस रणस्थल में पितामह भीष्म को या द्रोण को मैं मार दूँ, कैसे कहो? ये हमारे पूज्य हैं, आचार्य हैं, गुरुजनों को मार सकता हूँ नहीं। भिक्षा भी मांगू तुझे, मुझे स्वीकार है, पर न हिंसा रत बनूँगा मैं कभी। अर्थहित या सौख्य साधन के लिए समझ में यह बात आती नहीं। मार करके मैं स्वजन को युद्ध में चाहता जीवित न रहना लोक में। हो हमारी जीत या उनकी विजय, ज्ञात कुछ होता नहीं क्या श्रेय है। भीरुता से है भरा मेरा हृदय और किंग कर्तव्य विमूढ़ बना हुआ। पूछता हूँ श्रेय क्या है बोल दो, शिष्य हूँ तेरी शरण में मैं पड़ा। भूमि पर नियंत्रण राज्य समृद्ध हो या मिले मुझको सुरों की संपदा, किंतु जो यह घोर ऊर संताप है दूर होगा यह नहीं मैं देखता। शोक से संतप्त महाकाल यथा देख कर रणभूमि अर्जुन हुआ। सांत्वना से पूर्णयुक्त विवेक से तब वचन भगवान एवं कहने लगे। श्री भगवान ने कहा, शोक करने योग्य जो कि न है यहाँ, शोक तू करता सदा उसके लिए, मर गए या जो चिरंजीवी हुए, शोक करते विज्ञान क्या उनके लिए। पूर्व में था ब्रह्म मैं हूँ आज भी और आगे भी रहूँगा मैं सदा। एक नित्य अनादि और अखंड हूँ, है नहीं कोई मिटा सकता मुझे। जिस प्रकार यह बाल्य यौवन या जरा देह को तीन गतियाँ हैं मिली, उस प्रकार देह की गति देखकर धीर जन मोहित कभी होते नहीं। पार्थ इंद्रिय और विषयों का मिलन शैतान ताप प्रदेश तथैव अनित्य है, सहन कर इस द्वंद्व को आगे बढ़ो, युद्ध में निश्चित तुम्हारी जीत है। पुरुष पुंसवन जिस मनुष्य को ये नहीं व्यथित करते विषय के विक्षोभ हैं, दुख सुख में समसदा रहता हुआ वह अमरता प्राप्त करने योग्य है। असत्य का सद्भाव हो सकता नहीं, सत्य का तब लोप होगा किस प्रकार। सत्य और असत्य के इस भेद भेद को तत्वदर्शी मनुज सम्यक जानते। आत्म तत्व विनाश से यह है परे, यह अखिल ब्रह्मांड जिसमें व्याप्त है, अमर अक्षय इस ब्रह्म का नाश कोई कर <coughs> नहीं सकता कभी। नष्ट होती पंचभौतिक देह है और यही नित्य रहता है बना। इसलिए हे पार्थ, चल तू युद्ध कर, आत्मा की अमरता पहचान ले। नर इसे हत्या तथा हत्या जो यहाँ मानते हैं वे नहीं कुछ जानते। यह नहीं है मरता, मरता कभी सूक्ष्मतम संपूर्ण शक्ति निधान है। जन्म लेता या न मरता यह कभी पूर्व में था, आज भी है आत्मा नित्य अज शाश्वत पुराण अनादि है।